Hello everyone, I hope कि आप अपना बहुत ही अच्छी तरीके से प्रिपरेशन वगैरह कर रहे होंगे। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे कि जो 26 जून था उसको पेपर कैसा है, मतलब स्टूडेंट्स को कैसा लगा पेपर। और स्टूडेंट्स का कहना है कि भैया एक कुछ पर्टिकुलर टॉपिक्स हैं जिनसे कि एनटीए डेफिनेटली क्वेश्चन पूछता है, तो आपको वो टॉपिक्स तो किसी भी कंडीशन में नहीं छोड़ने। तो अब वो टॉपिक कौन से हैं वो जानने के लिए आपको ज़रूर से देखना है, थोड़ा एंड तक देखिएगा, जब आपको पता लग जाएगा कि यार किस तरीके का पेपर आता है। और आप लोगों को बताता हूँ कि अभी तक जो भी पेपर का ट्रेंड रहा है दोनों दिन वही तीसरे दिन रहा, अब जो तीसरे दिन हुआ है वही चौथे दिन होगा, अब कुछ भी चेंज नहीं होगा। तो वो बात ध्यान से सुनो। अब सबसे फर्स्ट बात करते हैं कि कौन से वाला पार्ट फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स में से सबसे ज़्यादा टफ आया था। तो अगर बात करें टफनेस के लेवल में तो जो थोड़ा टफ साइड में जाते हैं वो हो जाता है हर बार मैथमेटिक्स जा रही है। हर एक शिफ्ट में बच्चे बोल रहे हैं कि मैथमेटिक्स लेंदी थी, टफ थी। तो ये हो गया कि भैया यहाँ पर मैथमेटिक्स तो आपके जो होने वाला है उसमें भी टफ आएगी, तो आपको क्या करना है, मैथमेटिक्स के ऊपर थोड़ा फोकस ना करके हम फिजिक्स केमिस्ट्री में फोकस करें ताकि हम थोड़ी कम मेहनत में भी उन मार्क्स को कंपनसेट कर सकते हैं। ठीक है, अब जो सेकंड आता है कि भैया कहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप लोगों को बताता हूँ कि jee mains जो है वो आप लोगों की यहाँ पर फॉर्मूला बेस्ड स्किल को देखता है कि आपको कितना याद रहता है, आप कितने याद रख पाते हो, कितने मतलब कि एक तरीके से सही टाइम के अंदर कि आप सॉल्व कर पाते हो या नहीं कर पाते। तो jee mains का सिंपल सा रीजन होता है कि वैल्यूएशन करना है कि आप कितना याद रख पाते हैं। तो फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो आपको अभी अगर आप फॉर्मूलाज रिवाइज नहीं कर रहे हो तो डेफिनेटली हर एक चैप्टर के एटलीस्ट सारे के सारे फॉर्मूलाज तो एक बार रिवाइज करके ही जाना है। देन फिर उसका जो थर्ड पॉइंट आता है कि यहाँ पर कुछ ऐसे चैप्टर हैं जिनसे कि डेफिनेटली एनटीए क्वेश्चन पूछेगा। आपको बताता हूँ, सबसे फर्स्ट है मैथमेटिकल रीजनिंग, इससे एक क्वेश्चन आना कंफर्म है, 100% है कि इससे एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा। और फिर सेकंड चैप्टर बायोमोलिक्यूल्स, बायोमोलिक्यूल्स से एक से दो क्वेश्चन आने कंफर्म है। इसमें जो ड्रग्स वाला पार्ट है वहां से तो क्वेश्चन डेफिनेटली आएगा। फिर इसके बाद यहाँ पर थर्ड वाला जो आता है हमारे पास में ग्रीन केमिस्ट्री और हाइड्रोजन वाला अलग कर देते हैं, मतलब हाइड्रोजन को अलग कर देते हैं, ग्रीन केमिस्ट्री मतलब कि इन्वायरमेंटल केमिस्ट्री इलेवंथ वाला पार्ट, और उसी के साथ में एक और जो ऐड कर देते हैं हाइड्रोजन और उसके आइसोटॉप्स। तो अब आप देख सकते हो कि इन टॉपिक्स में से 5 से 6 क्वेश्चन आना कंफर्म है और इनको करने में कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अगर आप रिवीजन करने बैठोगे, अगर आपने बिल्कुल भी नहीं पढ़ रखा, 2 घंटे के अंदर इन चैप्टर को कवर कर सकते हो। 2 घंटे के अंदर 6 क्वेश्चन कंफर्म है। तो अगर आपके 120 स्कोर कर रहे थे तो आप 150 तक स्कोर कर सकते हैं। आप डेफिनेटली इन चैप्टर को करिए। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो के अंदर। और आप लोगों ने अगर सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब जरूर से करना और अपने दोस्त के साथ में इस वीडियो को जरूर से शेयर करना। और मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में। Best of luck for your exam.